आजुको चर्चामा कथित संत रामपाल को भंडा फोर गने छुँँँँँँ अचोले धर्म संप्रदाए का जुन धन्दा धारी छन पंडित पाजरी आधिको जीवन भर भंडा फर गर देगाए रपनी यो यो खाडल एस मानव जाती कुछ लागी उतिनेई छो रमाईले आज एस रामपाल रुपी भयान खाडल लाई पूर्ने जतिनेई कोछिस गरे पनी यो मानव जेतना एस तो इस्तितिमा आयको छो धर्मसंप्रदाएले नहीं यो इस्तितिमा ले आयको हो यो इसको नहीं परिराम हो रामपाल धर्मसंप्रदाए को कर्मको फल हो रामपाल यो तो सुनिश्चितितियो धर्मसंप्रदाए आम ले जसरी मानेऊं जसरी जानेऊं जसरी अपनायों यो कर्मको फल अब रामपाल जस्तितितियो धर्मसंप्रदाए आम ले भोग पर्नेच रेसलाइ सीद यति नहीं जानु धर्म संप्रदायले आज समोल गरेको कर्मको भल हो रामपाल यति सीद अचा सारल यति नहीं जानु अब धर्म संप्रदायलाई हल कर्नु यति सरल चाई नहीं राइस्तो फल रामपाल यति फल फेरी लागी नहीं रहने जा फेरी रामपाल को फल खाने यही धर्म संप्रदाय फित्रके भोका जसले जान देनन भोका को अर्थ जसले जान देनन मान देनन यहां जो विक्रित भये उनी हरूले नहीं यसलाई अपनावने छन। यो विक्रिती केवल माननेता को विक्रिती हो फेरी यो माननेता लाई ये सभेताले विक्रिती होई न। चरम धर्म मान्द माननेता लाई तव रामपाले पनी यही माननेता को बल लाई चापेरा शास्त्र लाई चापेरा उसले येवटा सब्दा लाई मात्र येवटा सब्दा लाई व्याख्या गरी देरा कू व्याख्या गरी देरा येवटा सब्दा को व्याख्या गरेरा विक्रीत मानव को भेड जम्मा पारेको छो इस वो तो सभई धर्म संप्रदाय को हालत यही माननेता को नहीं हालत अब रामपाल यह धर्म संप्रदाय में फरक के छो इसलाइट ठीक संगत जानू पने छो हर धर्म संप्रदाय ले उनिहरो आपहीमा बाधिंचन आपनो सास्त्रमा बाधिंचन तेस सास्त्र रुपी गोबर लाए उनिहरले जुन रुपमा दुर्घंदीत पार्चन त्यो थोरे दुर्घंद थियो धर्म संप्रदाय को दुर्घंद एस मानव जाति को लागे थोरे सिमीत दुर्घंद थियो इस उताई हैं सबही अनेक खाल का दुर्घंद थान फेरी तरह रामपाल को एके खाल को दुर्घंद धेरे भायको छा उसले हर दुर्घंद लाई एसरी कोजल छा हर सास्त्र लाई एसरी कोजल छा कि एसको दुर्घंद धेरे भायको छा यो हालत यो मानाव चितना को हालत उनान से पतिसद मानाव चितना को हालत हो जसलाई यो दुर्घंद मा फसावना सकिन छा अब यहां जुन बाइबल को दुर्घंद हो यो किर्षियन भीडले भैलाउने हो कि यो नहीं एक मात्र इसर हो यो नहीं परमेसर हो जिशस नहीं सब्थोक हो फिर अर्कोले होईन यो नहीं सब्थोक हो महाबीर नहीं सब्थोक हो महमबत नहीं सब्थोक हो किस्ना नहीं सब्थोक हो सिवा नहीं सब्थोक हो कि सबेले दुर्गंदा फैलाई रहे कही छन। तर उनी हरोसंगा सिमित सास्त्र छा, सिमित गुरु छा। तर रामपाले सबेले गोबरलाई एकेड हमले आरा दुर्गंदा फैलाउं छा। तेसमा जो मानव चेतना को माननेता को जुन दुर्गंदीत चेतना आनिमा छा। यो दुर्गंदा बनेको यो चेतन दुर्गंदा बनेको माननेता को जानने तर्फ न जान। मानने तालाई नहीं खोतली रहन। मानने तालाई नहीं मानने ताको परमार देन। इस तो दुरगंदा यहां धेरे फाईलिये को छ़ा, धेरे फाईलाने छा, यहां फाईली रहे केई थीओ, यही फाईली रहे को दुरगंदा को कर्मा को फल, रामपाल जस्तो दुर्घंदला हटाउनों को लागी अब यहां और कुछ नहीं उपाय चाहिए ना एक तो यहां कोहीं ग्यानी जन्मने छा जुन ओसो जस्तो जीवन भर धर्मसंप्रदायको भंडाफोर ले थोरे भायपनी थोरे हाथ सम्भव छो र औरको सम्भव हो बेगती स्वेम ले जान्न उपाने छ यहां औरको उपाय नहीं छाहिए ना इहां नाम संतरामपाल ज अब उसलाई जान्नू पाने छ उहो कबीर भक्त अंदो भक्त हो फिरु उसलाई संत नाम दियेको छ फिरु उसली सास्त्र लाई यहरी खोतल्चा येवड़ा सब्द एशरी खोच्छा कभीर कभी आनि कभीर सब्द लाइश उसलिए एशरी खोच्द छा आनि एसको अर्था लागचा मेरें जसको अंधु भक्ता हो तो सब्थोक वही नहीं हो एस तो अर्था लाँचा यहां भंद घेनलाग दू दुर्घंद अरु के होना सक्ष मानव समास मां यो मानव जाती मां होना तै यह तो दुर्घंद महीं छोँ आनि यहां उनान से पतिशत मानिश धर्म संप्रदाय को दुर्घंद महीं छन फिर उसले सब्धाय को दुर्घंद लाई लियारा जनी विक्रित पारे रभ भाई लाउनों यो अजब मुर्खता होने छो धर्म संप्रदाय को जुन दोसी छन उनी हरु लाइता छे माद्दीना शकिन छो तरा रामपाल लाई छे माद्दीना असंभव छो नुन दोसी छन कि ने कि वो कार्म को फाल हो इस फाल लाई माने इसले भोगनों नहीं पारने जा अब इसको समधान के है उसले जुन सास्त्र को दुर्भन्द फाइलाई रहे को छा यो सास्त्र भने को गोबर हो जन जरा माहलन पारच इसको ठीक उपयो गन पारच ज्यान लाई सास्त्र रुपी ज्यान लाई रहे लो ज्यान नहीं नाम देऊ सास्त्र ज्यान हो भने पान इसले जरा माहलन पारच गोबो माहलने होई ना सास्ट्रको अर्थ लगाउने होईन, सास्ट्रको अर्थ अनुभव द्वारा परमारी थुनच, एहां लव को अर्थ, मुर्ख ता हो, लव अनुभव हुनच, एदि हामले लव को अर्थ युपाने तक नकलत खे में कुपाहाइं सुख्याजियॉ रेमट सब्दलाई, अर्थ लावने होयन अनुभाव करने हो, तैस्टूरी थिति पनी अनुभाव लावने होईनुभाव लावने हो यहान नाम संगपुसको कुने संब्नलाज है उसार हो उस बेनाम हो उस्थित्त हो इसलाए मानाव चेतनाले अनुभाव का नसागत्थ बस एत्ति हो इस्षोर तेस चेतन इस्थितिको नाम हो नाइस्षोर जिशास हो नाइस्षोर किस्ना हो नाइस्षोर सिवा हो ना इस्वर महांबीर महांबत हो ना इस्वर अभीर हो ना वसो हो कोही होई ना इस्वर उनिहरूले गरेको चेतन इस्थितिको अनुफाब इस्वर हो उनिहरूले जसको नामी है मैली लिए उनिहरू जसके धेरेल गरेको चेतन इस्थितिको नाम हो इस्थितिको नाम हो जाते इस सबैले अनुभाब गाना सकता छा तो उँ अनुभाबी होई शोर। ये अनुभाब भांदा बाहिरे होई नाई शोर। तो अनुभाब को नाम होई शोर। यहां शास्त्र को जरुरत छाई लव जशरी अनुभव हाने गर्चों तो ते मक्छे तो इसोर पनि अनुभव गने हो यहां सब्द को उल्जन को मर्खता फिरी धर्म संप्रदाइगे चस्ते दुर्भाग के बनने चा तरह आम पाल लाई जानुँ उस लाई सजाएं दियूँ उस लाई समाप्त पार हो उसको सरीनल समाप्त बने को होई ना उसले फैलाई रहेको दूर्भणत लाई समाप्त पार हो जिमेवार छो यहां राज्य जिमेवार छाए ना यहां कानून जिमेवार छाए ना यहां भारत जिमेवार भने होई ना यहां हर बेक्ति जिमेवार हुन छा यहां अब यहां सास्त्र रुपी गोबर की हो भन्यकुरा अब मानिशलित जाने न भने यहां सास्त्र गोबर हो भने यो यो सब्धलाई मानिशलित ठीक संग भुजन सकी न भने इस गोबर ले जुन दुरगंद फैलाउने छो यो रामपाल को जस्त ता यो गोबर लाई गोबर के रूप मा उपयोग मा ल्याउन ता यो गोबर को पनी उतिने मुल्ले छो जब हमिले योडा बीज फल को लागी जमीन मा लीर जाने जुन काम गर्नुछ इसमा गोबर को महत्तो यो बीज को भन्द अज महत्तो छो ता यो गोबर को पनी महत्तो छो यो इदी उसलाई सहीठाऊमा हाले उभने जरामा हाले उभने माटो मा ता हाले उभने एदी गोबर लाई बीज माने रहे रा जमीन मा लाई भने तो कुहीं छ ता यहां सबै माने राम पाले एशरी ने कुहाई दी एको छ शास्त्र रुपी गोबर लाई माटो मा जमीन मा नहाले रा बीज मा बोट को टुपो मा गुबो मा मस्तिशकमा अले ख़ बाचन द्वारा उने ऐर्थ लाउने द्वारा इसरी शास्त्र फसथ्ट्र जानियो बने त्यों मानिस को वेक्तित्ऩ समाप्त हुंच यहां सभई धर्म संप्रदाय मानने ता वस्त रहे को वेक्तित्थ समाप्त भाय को व्यक्तित हो ऊसको कुने ही फ्यात्मिक रूप उसको कुने सत्य रूप छाइशन वो हमरी शक्के को एदी वो ऐस फ्यास्त्रा रुपी गुबर्लाई धर्म संप्रदाय को धन्दाई रुपी गुबर्लाई हटायर ह्यिर सभाने वो फेरे बीज बनना सक्थ त्यों छेमता मानव माच्छ एदी यो हटाई ये न भने त्यों गोबर द्वारा उजामिन मा गढ़ने छा राउ नस्टा भायरा जाने छा उसको जिबन को कुने ही मुल्ले छाई ये शरी नहीं रामपाले जुन बीज मा गोबर भई रहे को छा य यो मानव जातिलाई समाप्त पार्नकुला चेतन रुपले समाप्त हो यो सारी रीक रुपले भने घुए न उसको ब्रेक्टित्तो समाप्त हुँच्छ बुद्धी समाप्त हुँच्छ उसले जान दाई न उसको ज्ञान समाप्त हुँच्छ उसले ज्ञान तर्फ जाने ब जो ग्यानी छन जो वास्तवीक ग्यानी होन तो उनी हरो ओशो जस्तो नहीं उत्री एराउन इसले पनी थोरे हाल गर्न सहयोग गर्ने छो ओशो ले आपनो जीवन मा जुन भंडा फोर धरम संप्रदाए को धन्दा धारीलाई अपनायका थे योग भंडा फोर हर ग्यानी ले गर्न परेच उँव आफन उचाई बाटा परू ताल जहर्नों नहीं अहीं उख जहरे रह नहीं यो काम गर्न नहीं परने छा एदी यो काम गर्न सके ना भने ते वास्तरीक ग्यानी लाई पनी दोस लागने छा ता यहां ओसो को जस्तू भनी का हर ग्यानी उत्रानों परने छा यो एउटा समधान हो और को समधान हो हर बेक्ती तिमी आफेज मेवार छो यो तिम्रों नहीं कर्म को फाल हो भोगा ता रामपालाई भोगा तो नस्त भव जाओ यो कोरोना भाइरस जस्त यो हाम्रों नहीं कर्म को फाल मानिसको नहीं मुर्खता को फाल अब ये दोई उपाए यहां तिमी बेक्ती आफेज सबय आफेज मेवार छो यहां संत रामपाल अपनेर जून यो घेडित दुरखंद फाई लाई येको छो यो दुरखंद मा जुन भीड गई रहेको छो तो भीड लाई देखदे यहां हर भीड जानाई छाओ येसमां तिमी आफेजी मेवार छो उस जस्तु बेक्ती तर दुरुल लव रूपमा तला जहर ने चाँ जो आध्यात्मिक उचाई मां चाँ उसले तर यो विवाहद गणने नहीं चाई यहां एक दुई जाना मात्र यहां आउने चाँ जसले यो दुरखंद ढ़ाना अलाय शहयो और ढाउना तलाय शहयो गणने चाँ धेयरै इले तक यहांने चाई ना यह मன ब जाथ थि तिमी आफेजी मेवार जाऊ familiar लाuçण एफेज जाना शस्तु लाय हो इसलाई चिंतन मनन ध्यान द्वारा साधनान द्वारा आफो महाला सास्रलाई अनुभाव गरेर परमारीद गर आजगलाई एटिने